पास को छोड़ो और सफलता पाओ इसके बारे में मैं आप से बात करने माला हूँ मेरा नाम है डॉक्टर दीपक क्याएकर मैं मनोविकार सेख स्रोग सम्मों तर्था वेसरमुदित अग्या हूँ महराष्ट में अकॉला मुंबे नाकपुर पुणे यहां हमारे हॉस्पिटल से जहां हम लोगों को प्रिशिदारों के साथ में अलावा भरती करते हैं और उनका इलाज करते हैं आपको इती बड़ा बनने का है तो आपको पास को छोड़ना पड़ेगा पास को जब आप छोड़ेंगे तो कुछ तो भी बड़ा संभव है करने के लिए क्योंकि पास में हम क्या करते हैं अतीत में हम क्या करते हैं वही वही चीज़े रिपीट करते जाएंगे हमको उसके आदत पड़ी रहती है तो जब आदत है कुछ भी करने की मतलब एक आदी बार हम वही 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 करते रहते हैं तो उसमें एक बार आदत हो जाती है फिसमें घुल मिल जाते हैं और वही वही करते हैं कमफर्स उनमें हो जाते हैं नया कुछ करने का कारण नहीं जब हम को छोड़ेंगे पांस को और कुछ नया करेंगे तो वह अंसरटन एरिया में हम जा दे मौलूम नहीं क्या होंगा तो इसी ग्रोथ करना है तो हो सकता है कि आपको दस आपकी ब्रांचेस करने पड़ेंगे प्राइब आपका जब एक बिजनेस था एक दुकान था तो आप हर एक कस्टमर को अटेंड करते थे उसको पू uğोटते थे हे उसको स्पेशल सर्विस देते थे अभी आपकी हो की दस दुकाने है का अब दस दुकान में जाना-क मुश्कियल है एक सास्मेन, एक समय पे तो को को वहां कस्टमर को सवर करने के लिए आदमी रखने पड़ेंगे और जो आपकी इतने एफिशेंट है आपसे भी अच्छा काम कर रहे हैं तो कस्टमर आता है दो-चार लोग उसको मिलने के लिए जाते है या उसको पूछते आईये बैठिये साब और उसको सब कुछ करने के बाद में अच्छी सेवा देने के बाद में भी उसको चाहिए आप क्योंकि कस्टमर को आपकी आदत हो चुकी है पास्ट में बलते मारी कहा है अब आप तो दस जगा रह सकते नहीं हो लोगों को आदत आपकी है फिर आपको क्या करना बढ़ेगा हो सकता है कि कुछ कस्टमर जो है कुछ क्लाइंट जो है वह आपको छोड़के निकल जाएंगे क्योंकि आप वह नहीं है तो आपके बड़ा कुछ करना है फ्यूचर में है तो यह जो लिमिटेड पास्ट है जो पास्ट ने आपको लिमिट करके रखा हुआ है उसको आपको छोड़ना बढ़ेगा हो सकता है कि कुछ क्लाइंस आपको छोड़ने पढ़ेगे हो सकता है कि कुछ कस्टमर सापको छोड़ेंगे तो आपका नुकसान होंगा मगर आप यहां मुझूद होना चाहिए था देखो लोग चले गए मगर चले गए तो चले गए हरकत नहीं है क्योंकि आपको दस इती ब्रांचेस खोलने की है आप दस जगए एक साथ रह सकते नहीं है लोगों को आपके बिना अच्छी से अच्छी सर्विस मिलनी चाहिए तो हमको यह देखना है कि हम एक्सपुनेशल ग्रोधी करना है ctional growth हम चाहते है तो हमको टीम करनी पड़ेगी लोग खड़े करने पड़ेंगे जो आपकी इतने अच्छी है leaders खड़े होंगी जो आपकी इतने अच्छिए आप से बहेतरिन अच्छा काम कर रहे हैं, और लोगों को सेवा jadi है, तब ही वो संभभ है, क्या बड़े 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 तरीके से नए नए तरीके से आप कुछ नयापन लाके काम कर सकते और आपका धंदा बड़ा कर सकते हो तो मेरा इतने ही कहना है यहां भी कि आपको बड़ा बनना है तो आपको limited pass छोड़ना पड़ेगा और आप जो limited pass छोड़ते हो आपका attachment छोड़ते हो नहीं मैं हूँ लोगों को जो ऐसा अच्छी service दे सकता हूँ मैं हूँ करके लोग आते हैं मेरे लिए लोग आते हैं मैं चले जाओंगा तो कैसा होँगा लोग निकल जाएंगे नुकसान होँगा होँगा जरूर होँगा नुकसान मगर वो खुछ समय के लिए होँगा आप धंदे के अंदर रहे के धंदा बढ़ा नहीं कर सकते आपको धंदा बढ़ा करना है तो आपको धंदे के बाहर आना बढ़ेगा और धंदे के बाहर जब आएंगे तो आप धंदे का गुरूथ कर सकते हो धंदे में अंदर रहे के एक वरकर बन के एक वहां काम करने वाला रहे के कि आपका जंदा कभी भी बन नहीं बढ़ सकता तो आपको जंदा बढ़ा करना है तो करना क्या है पहले काम बंद करो काम बंद करो और आपका जो समय है वो नयापन लाने में मैं नया क्या कर सकता हूं नया ग्रोथ में कहां कर सकता हूं नहीं कौन से रिस्क ले सकता हूं नही एक दिखना पड़ेगा और वह मैं देखता हूं तो डेफिनेटली एक नया empire आपका विल सकता है exponential growth possible है नहीं तो क्या है कि यह साल एक करोड़ का जंदा हो गया अगले साल एक करोड़ दस लाग का जंदा हो और उसके बाद में एक करोड़ 20 लाग का जंदा हो गया ऐसा ग्रोथ चाहिए तो ठीक है जवाब कर रहे हो सही है मगर यह साल एक करोड़ का जंदा है अगले साल तीन करोड़ जंदा है वह इदी exponential growth चाहिए तो टीम बिल्डिंग के सिवा आपको परियाए नहीं लीडर्शिप के सिवा आपको परियाए नहीं आपको खुद को ऐसी जगह जाके आपको बैटना बढ़ेगा कि जहां से आप सिर्फ दूर से धंदक देख रहे हो क्या चल रहा हो देख रहे हो नहीं रिस्क ले रहे हो नही पर भी क्लिक करो दाकि मेरे वीडियो के नोटिफिक्शन आपको सबसे पहली बार आ जाएंगे काफी सारे लोग हमको संपर्क करते रहते हैं ऑनलाइन हमारी काउंसिलिंग लेते हैं और अपने अपने जो प्रॉब्लेम से वह सौल कर लेते हैं काफी लोगों को एंसाइटी है प्रॉब्लेम